हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब लोग? पढ़ाई कर रहे हो ना? यस, तो मैं आपके लिए लेकर आया हूं पहला chapter organic basics and IUPAC का समरी। ये आपको organic chemistry समझने में हेल्प करेगा। और, अ, लेक्चर में मैं एकदम डिटेल में नहीं जाऊंगा क्योंकि ये मोमरी, मतलब मोमरी नहीं, समरी लेक्चर है। तो क्योंकि समरी लेक्चर है तो वी-, वी-, हम लोग सिर्फ ऊपर ऊपर से देखेंगे कि भाई कोवालेंट बॉन्ड क्या है, बॉन्ड फ्यूजन क्या होता है, रिएजेंट्स कैसे होते हैं, ऑर्गेनिक ऐसे बेसिक्स, ऑर्गेनिक के ऐसे बेसिक्स जो आपको जरूर हेल्प करेंगे। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं, लेट्स बिगिन। सो आज के हमारे टारगेट्स क्या होने वाले हैं। पहला टारगेट है, अ, हम लोग देखने वाले हैं covalent bond fusion. Covalent bond fusion होता कैसा है, that is what we are going to see here. Covalent bond fusion हम लोग देखेंगे। अ, उसके बाद टाइप्स ऑफ रिएजेंट्स, कौन से कौन से रिएजेंट्स organic chemistry में होते हैं, अ, वो कैसे रिएक्ट करते हैं, like that. Then we gonna see reaction intermediates. Reaction intermediate जैसे carbocation, carbanion and free radical. वैसे बहुत है, लेकिन आपको, अ, एग्जाम में, खास करके सीईटी और NEET एग्जाम में जितने रिएजेंट्स की जरूरत है वो मैं बताने वाला हूं। ठीक है, अ, उसके बाद इलेक्ट्रॉनिक इफेक्ट्स। इलेक्ट्रॉनिक इफेक्ट्स मतलब ऑब्वियसली आपका inductive effect, resonance, hyper conjugation and electromeric effect. And lastly हम लोग देखेंगे iupac nomenclature. ठीक है, तो चलो one by one, one by one देखते हैं। पहला है तुम्हारा कोवैलेंट बॉन्ड फ्यूजन। अब कोवैलेंट बॉन्ड फ्यूजन जो है वो होता कैसा है, तो देखो कोवैलेंट बॉन्ड फ्यूजन के बच्चों दो टाइप्स है। एक है तुम्हारा होमोलाइटिक बॉन्ड फ्यूजन, इसका कलर ना थोड़ा सा मैं डार्क कर लेता हूं, और हाँ, एक है तुम्हारा होमोलाइटिक बॉन्ड फ्यूजन और तुम्हारा दूसरा है हेटेरोलाइटिक बॉन्ड फ्यूजन। एक है होमोलाइटिक बॉन्ड फ्यूजन, एक है हेटेरोलाइटिक बॉन्ड फ्यूजन। अब होमोलाइटिक, होमो का मतलब क्या होता है? होमो का मतलब होता है सेम। क्या होता है बच्चों? सेम और इक्वल, या फिर तुम बोल सकते हो सिमेट्रिकल। क्या बोल सकते हो बच्चों? सिमेट्रिकल। यानी ये जो बॉन्ड फ्यूजन है ये इस तरह से बॉन्ड ब्रेक होता है, यानी सिमेट्रिकल बॉन्ड ब्रेक होता है। मैं बताऊंगा और चीजें, ठीक है। हेटेरो यानी डिफरेंट, हेटेरो का नेचुरल मतलब होता है डिफरेंट। और यहां पे इस रिएक्शन के कॉन्टेक्स्ट में अगर मैं बात करूं तो ये हो जाएगा अनसिमेट्रिकल। क्या होगा? अनसिमेट्रिकल। ठीक है, तो, तो अब देखते हैं कि बॉन्ड फिजन होता कैसा है। तो होमोलाइटिक बॉन्ड फिजन में अगर समझ लो ए और ए का बॉन्ड बना हुआ है, अब दोनों एटम सेम है, ठीक है। अगर मैंने इसको कंडीशन प्रोवाइड की, कौन सी कंडीशन? या तो यूवी लाइट, यूवी लाइट की जगह आप ऐसा भी लिख सकते हो, क्या लिख सकते हो? एच न्यू। एच न्यू मतलब क्या? लाइट। लाइट का रिप्रेजेंटेशन एच न्यू सिंबल डाल के किया जाता है। एच मतलब प्लैंक्स कांस्टेंट, न्यू मतलब frequency, right. So H nu, या फिर ऑलरेडी कोई पेरोक्साइड वहां पे होगा तो ऑलरेडी प्रेजेंट वाला पेरोक्साइड, और, और हायर टेम्परेचर। हायर टेम्परेचर मतलब कितना टेम्परेचर? ग्रेटर देन 500 डिग्री सेल्सियस। तो इतना ज्यादा प्रेशर अगर होगा तो ये जो बॉन्ड है ये एग्जैक्ट बीच में से टूटेगा, एग्जैक्ट बीच में से टूटेगा और आपको देगा A dot plus A dot, and that is called as homolytic bond fission. अब ये ए डॉट ए डॉट क्या है? ये ए डॉट ए डॉट मतलब दिस इज फ्री रेडिकल्स। क्या है ये? Free radicals. तो that is what and that is how homolytic bond fission is all about. अब ये जनरली होता कहाँ है, ये होता कहाँ पे है मैं तुमको बताता हूं। जैसे समझ लो तुम्हारे पास C H three C L है, ठीक है, यहां पे जो मैंने बताया था यहां पे ए और ए सेम सेम ही लिया था, तो ए और ए सेम सेम होगा तो भी बॉन्ड फिजन होता है, और ए और बी यानी दो अलग-अलग एटम है, अलग-अलग एटम मतलब हर अलग-अलग एटम नहीं, खास करके कार्बन और हैलोजन के बॉन्ड्स, उसमें से भी कार्बन क्लोरीन का बॉन्ड, कार्बन क्लोरीन का बॉन्ड जो होता है उसमें अगर तुम यूवी लाइट दोगे, या सिर्फ मैं एच न्यू लिखता हूं, सिर्फ एच न्यू भी तुमने प्रोवाइड किया है, एच न्यू मतलब लाइट, यूवी लाइट, यूवी लाइट भी तुमने अगर यहां पे प्रोवाइड करी बच्चों, तो this bond would break homolytically and it would get you a methyl free radical and chlorine free radical. अब ये सेम चीज, अब ये सेम चीज अगर तुम्हारे पास क्लोरीन है तो क्लोरीन में तो जाहिर है सीएल सीएल बॉन्ड है, क्लोरीन में भी अगर तुमने एच न्यू प्रोवाइड किया तो भी वहां पे भी दो क्लोरीन फ्री रेडिकल तुमको मिल जाएंगे, ठीक है। तो that is what the homolytic bond fission is all about, ठीक है। और एक कंडीशन मेरी रह, बताना रह गया है मैं, मेरा वो कंडीशन ये है, मैंने कंडीशंस यहां पे बहुत सारी बता दी थी, और एक है कि you need to have a non polar solvent. क्या होना चाहिए तुम्हारे पास?
तुम्हारे पास होना चाहिए नॉन पोलर सॉल्वेंट। तो इतनी सारी कंडीशंस अगर होगी तो बॉन्ड होमोलाइटिक बॉन्ड फ्यूजन वहां पे घटेगा। ठीक है, अब, अब heterolytic bond fusion, heterolytic bond fusion कब होगा? जब ए और बी दोनों अटैच्ड है, तो मतलब दो अलग-अलग एटम है, कोवैलेंट बॉन्ड से बंधे हुए दो अलग-अलग एटम है, तो यहां पे दोनों में से किसी एक की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा होगी। समझ लो, अ, यहां पे ना ए की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा है, अगर समझ लो ए की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा है और मैंने यहां पे पोलर सॉल्वेंट क्या प्रोवाइड किया, मैंने यहां पे पोलर सॉल्वेंट यानी water, HF, alcohol, acidic acid, these are polar solvents. अगर मैंने यहां पे पोलर सॉल्वेंट प्रोवाइड किया तो ये जो बॉन्ड मैंने ड्रॉ किया, लिखा यहां पे, this bond would break in this way. इसका मतलब क्या है? हेट्रोलाइसिस। ये जो बॉन्ड के जो इलेक्ट्रॉन्स है, दोनों इलेक्ट्रॉन्स तुम्हारा ए लेकर निकल जाएगा ऐसे, and you would get what? You would get A minus plus B plus. तो this is symmetrical bond fusion. इसके लिए कंडीशन क्या है? इसके लिए कंडीशन जो है, पहली कंडीशन है कि दो बॉन्ड जो है दो अलग-अलग एटम्स के बीच में बनना चाहिए। बॉन्ड दो अलग-अलग एटम्स के बीच में होना चाहिए, जैसे कार्बन क्लोरीन है, कार्बन फ्लोरीन है, कार्बन ब्रोमीन है, कार्बन आयोडीन है, कार्बन ऑक्सीजन है, कार्बन नाइट्रोजन है, लाइक that, वैसा होना चाहिए। दूसरी कंडीशन है पोलर सॉल्वेंट, तभी और तभी ये होगा। और अलग-अलग एटम्स क्यों चाहिए? क्योंकि इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस होना चाहिए। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस होगा तो ही दोनों में से कोई एक इलेक्ट्रॉन लेकर जाना प्रेफर करेगा और दूसरा अगर कम इलेक्ट्रोनेगेटिव है तो ही वो सामने वाले को इलेक्ट्रॉन डेंसिटी या इलेक्ट्रॉन लेकर जाने देगा, नहीं तो वो भी रोके रखेगा उसको। ठीक है, तो इसका एग्जांपल देखते हैं। ये तो हमने होमोलाइसिस का देख लिया। इधर होमोलाइसिस और होमोलाइटिक बॉन्ड फ्यूजन एक ही चीज है बच्चों, ठीक है ना। कभी होमोलाइसिस बोलते हैं, कभी होमोलाइटिक बॉन्ड फ्यूजन बोलते हैं, अलग-अलग जगह पे अलग-अलग टर्मिनोलॉजी यूज करते हैं, लेकिन कॉन्सेप्ट एक ही है। हेट्रोलाइसिस, हेट्रोलाइसिस जैसे कार्बन क्लोरीन का बॉन्ड है, ये देखो C H three C H C H three carbon chlorine. तो यहां पे कार्बन क्लोरीन का बॉन्ड है और तुम सभी को बच्चों ऑलरेडी पता है that electronegativity of your chlorine is higher than the electronegativity of carbon. Carbon के इलेक्ट्रोनेगेटिविटी से क्लोरीन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी हमेशा ज्यादा होती है। तो अगर मैंने यहां पे पोलर सॉल्वेंट यानी वाटर, चलो वाटर ही लेते हैं, water is the best polar solvent. अगर मैंने यहां पे वाटर प्रोवाइड किया तो ये जो बॉन्ड है, this bond would break like this.
इसका मतलब क्लोरीन ये दोनों इलेक्ट्रॉन लेके निकल जाएगा and you would be left with what? A carbon having a positive charge, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं बच्चों? कार्बोकटायन, जिसको हम लोग बोलते हैं कार्बोकटायन। तो यहां पे carbocation plus Cl minus. So that is how heterolytic bond fission gives rise to a carbocation and another a negative charge. और जो होमोलाइटिक बॉन्ड फिजन है वो तुमको क्या देता है? फ्री रेडिकल्स। तो कार्बन कार्बन फ्री रेडिकल्स भी मिलता है, जैसे यहां पे मिला है कार्बन फ्री रेडिकल, यहां कार्बोकटायन मिला है, like that. So that is what the covalent bond fission is all about. ठीक है, चलो अभी आगे बढ़ते हैं। अगला है रिएजेंट्स। अब बच्चों, जब कभी भी organic chemistry में रिएक्शंस होते हैं तो आपने देखा होगा कि कोई रिएक्टेंट होता है, उसको किसी जगह पे रिएक्टेंट बोलते हैं, किसी जगह पे सबस्ट्रेट भी बोलते हैं। अब वो जो सबस्ट्रेट है वो किसी रिएजेंट के साथ रिएक्शन करता है, तो किसी रिएजेंट के साथ रिएक्शन करने के बाद तुमको मिलता है प्रोडक्ट। तो ये जो रिएजेंट होता है ना, जो तुम्हारे सबस्ट्रेट पे या, या वो जो तुम्हारे रिएक्टेंट पे अटैक कर रहा है, उसी को हम लोग बोलते हैं रिएजेंट। अब इस रिएजेंट के दो टाइप्स है। एक रिएजेंट है तुम्हारा न्यूक्लियोफाइल्स, एक रिएजेंट है तुम्हारा न्यूक्लियोफाइल्स एंड दूसरा तुम्हारा है इलेक्ट्रोफाइल्स। न्यूक्लियोफाइल्स एंड इलेक्ट्रोफाइल्स। अब तुम सभी को पता है फाइल मींस टू लव, ठीक है, मैं यहां पे लिख देता हूं फाइल मींस टू लव या phile philic, philic means to have attraction about और टू हैव अट्रैक्शन फॉर। तो न्यूक्लियोफाइल, तो न्यूक्लियो मतलब nucleus and phile means loving, so nucleus loving species. अब न्यूक्लियस लविंग स्पीशीज मतलब क्या? कोई किसी न्यूक्लियस पे अटैक नहीं करता है। न्यूक्लियस लविंग का मतलब होता है इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट लविंग स्पीशीज, यानी ये जो स्पीशीज है ये उस स्पीशीज से प्यार करती है, है या, या उस स्पीशीज की तरफ अट्रैक्ट होती है जिसके पास पॉजिटिव चार्ज है या जिसके पास इलेक्ट्रॉन्स की कमी हो या, या जो कोई इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट हो। That is why we call this as nucleus loving और in other words electron deficient, electron deficient species loving, electron deficient species loving. अब मुझे बताओ कौन सी स्पीशीज इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट स्पीशीज से प्यार करेगी? जो खुद इलेक्ट्रॉन रिच होगी वही तो प्यार करेगी ना।
राइट? नहीं तो वो क्यों करेगी? तो इसका मतलब न्यूक्लियोफाइल्स होते हैं तुम्हारे इलेक्ट्रॉन रिच। तो electron rich species are called as nucleophiles. अब इलेक्ट्रॉन रिच कौन सी कौन सी स्पीशीज होती है? या तो उनके ऊपर नेगेटिव चार्ज होना चाहिए या उनके पास होना चाहिए लोन पेयर। तो जिस जिस स्पीशीज के ऊपर नेगेटिव चार्ज है वो सारी न्यूक्लियोफाइल्स है, या जिस जिस स्पीशीज के पास लोन पेयर है, मतलब लोन पेयर मतलब क्या, नॉन बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन्स। तो बॉन्डिंग होने के बाद जो एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन बचते हैं, जैसे कि नाइट्रोजन के पास एक बचता है, ऑक्सीजन के पास दो बचते हैं और हैलोजन्स के पास तीन बचते हैं, तो ये एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन है, ये वो डोनेशन के लिए यूज कर सकते हैं और उसी वजह से they can behaved as a nucleophile. तो एग्जाम्पल्स कौन से कौन से हैं, तो मैंने यहाँ पहले यहाँ पे लिख देता हूं, negatively charge, negatively charged species and दूसरा है लोन पेयर कंटेनिंग स्पीशीज। एक है तुम्हारा लोन पेयर कंटेनिंग और एक है नेगेटिवली चार्ज्ड स्पीशीज। तो नेगेटिवली चार्ज्ड स्पीशीज जो है वो कौन सी कौन सी है, जैसे आर माइनस, आर माइनस मतलब क्या बच्चों, कार्बेनियन। आर माइनस मतलब कार्बेनियन, ठीक है, जैसे कि सी एच थ्री माइनस, या फिर R C H two minus and so on, ठीक है। तो carbanions they are negatively charge. उसके बाद है O H minus, R O minus, उसके बाद है N H two minus, R N H minus, cyanide minus, cyanide minus, R O minus, बस। तो नेगेटिवली चार्ज स्पीशीज इतनी ही है, और भी होंगी वैसे, मतलब और भी है, लेकिन, अ, नेगेटिवली चार्ज है तो वो न्यूक्लियोफाइल है, इतना समझना इनफ है। और स्पीशीज देखने की जरूरत नहीं है तुमको। अगर कोई स्पीशीज दिख भी गई जो नेगेटिवली चार्ज है, इसका मतलब वो न्यूक्लियोफाइल की तरह बिहेव कर सकती है, ठीक है। अब लोन पेयर कंटेनिंग, अब लोन पेयर कंटेनिंग वाली भी है। लोन पेयर वाली कंटेनिंग मतलब देखो अमोनिया, अमोनिया के पास नाइट्रोजन के ऊपर एक लोन पेयर होती है। अमाइंस आर एन एच टू या R two N H secondary amine, वैसे तुम्हारा टर्शरी अमाइन भी होता है, लाइक that. तो नाइट्रोजन कंटेनिंग जितनी भी स्पीशीज है जिनके पास लोन पेयर है, they can act as a nucleophile. उसके बाद है वाटर, वाटर में तुम्हारा ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन के ऊपर बच्चों दो लोन पेयर्स है, राइट। तो अल्कोहल, अल्कोहल में भी ऑक्सीजन के ऊपर दो लोन पेयर है। ईथर्स है, राइट। तो ये सारी species they can act as a nucleophile. Basically जिस जिस स्पीशीज के ऊपर लोन पेयर है it can act as a nucleophile, ठीक है। तो ये तो डन हो गया, न्यूक्लियोफाइल क्या है, डन हो गया। अब इलेक्ट्रोफाइल, अब इलेक्ट्रोफाइल जैसे मैंने पहले बोला, इलेक्ट्रो मतलब मैं यहां पे बोल रहा हूं electron, and phile means again electron loving species. अब कोई स्पीशीज इलेक्ट्रॉन लविंग कब होगी? कोई भी स्पीशीज इलेक्ट्रॉन लविंग कब होगी? जब वो खुद इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट होगी, तभी तो वो इलेक्ट्रॉन लविंग होगी कि नहीं। तो इसका मतलब electrophiles, they are what? Electrophiles are electron deficient species. They are what? They are electron deficient species. उनके खुद के पास इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कम है। अब जैसे यहां पे तुमने देखा negatively charge and lone pair containing, lone pair containing वाली स्पीशीज न्यूट्रल होती है वैसे, और नेगेटिवली चार्ज तो ऑब्वियसली नेगेटिवली चार्ज है तो तुम उसको न्यूट्रल नहीं बोल सकते। और इलेक्ट्रोफाइल की भी दो टाइप्स है, और एक है positively charge, positively charged species, ठीक है, और दूसरी होती है neutral, neutral species but containing, containing empty orbitals. Neutral species containing empty orbitals are electrophiles. सबसे पहला एग्जांपल इसका, सबसे पहला एग्जांपल है कार्बोकैटायंस। जितने भी कार्बोकैटायंस हैं हम आगे देखेंगे obviously, uh, primary carbocation, zero degree carbocation, um, secondary carbocation, tertiary carbocation, benzylic carbocation, allylic carbocation and so on. जितने भी कार्बोकैटायन हैं all of them are positively charged and they are electrophiles. उसके बाद है NO2 one plus. NO2 one plus can also act as electrophile, जिसको हम लोग नाइट्रोनियम आयन बोलते हैं। और उसके बाद है X plus. X plus मतलब हैलोनियम आयन, जैसे Cl plus, Br plus, I plus, ETC, ये सारे क्या हैं? All of them are electrophiles. या फिर SO3H या SO3 खुद भी इलेक्ट्रोफाइल है। SO3 नहीं, SO3 neutral में जाएगा, तो मुझे बस पॉजिटिवली चार्ज बताने थे। R plus, NO2 plus, X plus, आ, वैसे SO3H plus वाला भी तुम पकड़ सकते हो। आ, उसके बाद acyl, acyl cation, R C double bond O plus charge. तो ये सारे के सारे हैं तुम्हारे इलेक्ट्रोफाइल्स। ठीक है, कुछ कुछ जगह पे तुमको ऐसा भी दिखेगा कि ऑक्सीजन के ऊपर प्लस चार्ज है या नाइट्रोजन के ऊपर प्लस चार्ज है, तो बच्चों वो इलेक्ट्रोफाइल्स के कैटेगरी में नहीं आते। जैसे कि ये देखो, मैंने उसको अलग कलर से लिखता हूं, ये देखो यहां पे लिखता हूं नॉट इलेक्ट्रोफाइल, जैसे कि ये H three O one plus, तो तुम्हारा H three O one plus जो है ना वो ऐसा बना है, एच टू ओ ऑक्सीजन के ऊपर लोन पेयर, ये लोन पेयर उसने एच प्लस आयन को डोनेट कर दी और उससे बना H three O one plus. तो H three O one plus is not electrophile. वैसे ही N H four one plus ammonium ion, ammonium ion जो है वो कैसे बना है बच्चों, जो तुम्हारा अमोनिया है, अमोनिया का जो नाइट्रोजन है वो अपनी lone pair H plus ion को डोनेट करता है और N H four one plus बन जाता है, तो वो भी तुम्हारा नॉट इलेक्ट्रोफाइल है। उसके बाद अल्कली मेटल कटायंस जैसे L I one plus, sodium one plus, calcium two plus, ये सारे के सारे इलेक्ट्रोफाइल नहीं है क्योंकि उनका ऑक्टेट कंप्लीट है इसीलिए। ठीक है, एग्जाम में क्वेश्चन आता है कौन इलेक्ट्रोफाइल है कौन नहीं है, इसके लिए मैंने ये बता दिया। ठीक है, तो चलो, तो पॉजिटिवली चार्ज इलेक्ट्रोफाइल हो गए और जो पॉजिटिवली चार्ज होकर भी इलेक्ट्रोफाइल नहीं है वो भी मैंने बता दिए। अब न्यूट्रल स्पीशीज कौन सी है, तो न्यूट्रल स्पीशीज जनरली ना लिवाइस एसिड्स, जो लिवाइस एसिड्स होते हैं, तुमको अगर एसिड बेस की डेफिनेशन पता है तो तुमको पता होगा कि जो लिवाइस एसिड्स होते हैं, Lewis acids are electron deficient, they are hungry for the lone pair of electrons. वो लोन पेयर एक्सेप्ट करते हैं, तो लोन पेयर एक्सेप्ट करते हैं क्योंकि उनके पास एम्प्टी ऑर्बिटल होता है, तो इसका मतलब वो भी इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट हुए और वो भी इलेक्ट्रोफाइल ही हुए। जैसे B F three, B C L three, B B R three, B F three, B C L three, B B B R three, F E C L three, A L C L three, A L B R three, उसके बाद B E C L two, E T C and so on, बहुत सारे हैं। जनरली ये जो ऊपर के पहले के छह हैं, you will come across with them more often than not. बाकी के उतने नहीं आएंगे, केमिकल बॉन्डिंग में भी वो तुम सीख सकते हो। organic chemistry के लिए जितने जरूरी है उतने मैंने बता दिए हैं। ठीक है, तो I hope this is really going to be helpful for you. ठीक है, चलो अब हम लोग बढ़ते हैं आगे। अब अगला है रिएक्शन इंटरमीडिएट्स। अब रिएक्शन इंटरमीडिएट्स जो हम लोग देखने वाले हैं, वैसे तो छह सात टाइप्स के हैं, लेकिन हम लोग तीन ही देखने वाले हैं। जितनी तुमको जरूरत है उतना ही मैं बताने वाला हूं, क्योंकि ये समरी लेक्चर है जो जैसे मैंने पहले भी बताया था। ठीक है, तो एक है तुम्हारा कार्बोकटायन, दूसरा है कार्बेनियन एंड तीसरा है कार्बन फ्री रेडिकल। तीसरा क्या है? कार्बन फ्री रेडिकल, ठीक है। तो कार्बोकैटायन मतलब जैसे आपको पता है आर के ऊपर प्लस चार्ज, कार्बेनियन मतलब आर के ऊपर negative charge, carbon free radical मतलब आर के ऊपर डॉट। डॉट मतलब इसके पास सात इलेक्ट्रॉन होते हैं, उसका ऑक्टेट कंप्लीट होने से बस एक इलेक्ट्रॉन कम है, इसका ऑक्टेट कंप्लीटेड है। मैं चलो एग्जांपल ही देता हूं ना। कार्बोकैटायन देखो, C H three one plus, C H three minus and C H three dot. तो जहां तक C H three one plus की बात है, कार्बन हाइड्रोजन ने मिला के तीन बॉन्ड्स बनाए, बराबर, carbon hydrogen carbon hydrogen carbon hydrogen. हर एक बॉन्ड मतलब दो इलेक्ट्रॉन्स, तो तीन बॉन्ड मतलब छह इलेक्ट्रॉन्स, तो छह इलेक्ट्रॉन्स है ये प्लस चार्ज। प्लस चार्ज मतलब क्या होता है बच्चों? एम्प्टी ऑर्बिटल। ये देखो, ये ऐसे दिखता है, ये तीन बॉन्ड्स हाइड्रोजन के साथ, और यहां पे है ये एम्प्टी ऑर्बिटल। और एम्प्टी ऑर्बिटल है मतलब वो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है, और उसका रिप्रेजेंटेशन हमने प्लस चार्ज से किया है, क्योंकि हमने हेट्रोलाइटिक बॉन्ड फ्यूजन या हेट्रोलाइसिस में देखा कि कैसे कार्बन क्लोरीन बॉन्ड ब्रेक होता है। तो कार्बन क्लोरीन बॉन्ड जब ब्रेक होता है तो क्लोरीन इलेक्ट्रॉन डेंसिटी लेकर निकल जाता है, पीछे बचता है कार्बन का एम्प्टी ऑर्बिटल और प्लस चार्ज। तो इसीलिए हम लोग उसको ऐसा रिप्रेजेंट करते हैं। ये शेप ट्राइगोनल प्लेनर शेप बोलते हैं हम इसको, this is called as trigonal planar shape. और ये एम्प्टी, ये जो दिख रहा है तुमको, मैं यहाँ पे लिख भी देता हूं, this is your empty, this is your empty orbital. और इसी एम्प्टी ऑर्बिटल की वजह से ये इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है, ये इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी वहां पे एक्सेप्ट करता है, ठीक है। तो चलो, तो ये तो हो गया। और कैसे बनता है हम ऑलरेडी देख चुके हैं। चाहिए तो मैं यहां पे फिर से यहां बता देता हूं कि आर सी एल तुमको यहां पे चाहिए पोलर सॉल्वेंट। वैसे कार्बोकैटायन बनने के तरीके बहुत सारे हैं, सिर्फ कार्बन क्लोरीन का बॉन्ड ब्रेक, ब्रेक करके ही कार्बोकैटायन बनता है ऐसा नहीं है। कार्बन ऑक्सीजन का बॉन्ड ब्रेक कर कर भी कार्बोकैटायन बनता है, कार्बन नाइट्रोजन का बॉन्ड ब्रेक करके भी कार्बोकैटायन बनता है। यहां पे कार्बन क्लोरीन का बॉन्ड ब्रेक करके यहां पे तुम्हारा कार्बोकैटायन बन जाता है, ठीक है।
चलो, तो ये तो हो गया इसका। अब देखते हैं कार्बेनियन। जहां तक कार्बेनियन की बात है बच्चों, तो तुमको क्लियर कट, चलो यहां पे एक चीज मुझे बताने रह गई, वो ये कि यहां पे इसके पास इलेक्ट्रॉन्स कितने हैं, सिक्स इलेक्ट्रॉन्स, क्योंकि तीन बॉन्ड बनाए ना, तीन बॉन्ड बनाए और चौथा जो ऑर्बिटल है वो एम्प्टी है, तो तीन बॉन्ड के हो गए छह इलेक्ट्रॉन, चौथा ऑर्बिटल कंप्लीटली एम्प्टी है, तो तुम उसको काउंटिंग में नहीं पकड़ोगे, जाहिर सी बात है। और अगर कार्बेनियन की बात करोगे तो C H C H C H और यहां पे क्या है, नेगेटिव चार्ज। तो कार्बन हाइड्रोजन कार्बन हाइड्रोजन तीनों के मिलके हो गए छह बॉन्ड और ये नेगेटिव चार्ज, तो टोटल इलेक्ट्रॉन्स कितने हो गए, आठ, राइट। ये दो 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 छह, छह प्लस दो कितने हो गए, आठ। तो इस तरह से उसका ऑक्टेट पूरी तरह से कंप्लीटेड है, ठीक है। तो इसके पास होंगे तुम्हारे आठ इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है। चलो अगला, अब ये कैसे बनता है, क्या बनता है, उसकी एज तुमको कोई जरूरत नहीं है, ठीक है। और उसकी स्टेबिलिटी कैसे होगी वो मैं इंडक्टिव इफेक्ट में बताऊंगा, ठीक है। फिलहाल हम लोग देखते हैं carbon free radical. Carbon free radical कैसे बनता है ये हमने ऑलरेडी होमोलाइसिस में देखा है, ठीक है। अब देखते हैं इसका शेप। तो ये कार्बन हाइड्रोजन, रुको, यहां पे एक ऑर्बिटल है जिसके ऊपर एक इलेक्ट्रॉन है, बाकी carbon hydrogen carbon hydrogen carbon hydrogen. तो तुम खुद देखो हर एक बॉन्ड के दो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, तो तीन बॉन्ड के टोटल हो गए छह इलेक्ट्रॉन्स और ये एक अकेला इलेक्ट्रॉन, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन, तो टोटल कितने हो गए यहाँ पे, तो टोटल हो गए सात इलेक्ट्रॉन्स। कितने हो गए, सेवन इलेक्ट्रॉन्स। तो लाइक that, तो that is what carbocation, carbanion, carbon free radicals are. सबका जनरेशन हम लोग देख चुके हैं, इन सबका स्टेबिलाईजेशन या स्टेबिलिटी हम लोग देखेंगे इलेक्ट्रॉनिक इफेक्ट में। इलेक्ट्रॉनिक इफेक्ट जब देखेंगे इसके बाद there we will see their stabilization, ठीक है। इसलिए मैं उनको उसके बारे में अभी नहीं बता रहा हूं, ठीक है बच्चों। चलो आगे बढ़ते हैं। सो इलेक्ट्रॉनिक इफेक्ट्स, अब इलेक्ट्रॉनिक इफेक्ट्स मतलब क्या? इलेक्ट्रॉनिक इफेक्ट मतलब बेसिकली uh, इसको अगर मैं बताऊं अलग वर्ड्स में, अगर इसको लिखूं मैं, तो इसको बोलते हैं बच्चों इलेक्ट्रॉनिक डिस्प्लेसमेंट। क्या बोलते हैं? Electronic displacement. Organic chemistry में इलेक्ट्रॉनिक डिस्प्लेसमेंट मतलब एक जगह से दूसरे जगह इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कैसे ट्रांसफर होती है, क्योंकि एक जगह से दूसरे जगह इलेक्ट्रॉन डेंसिटी जाएगी बच्चों तो ही बॉन्ड में पोलैरिटी आएगी, तभी बॉन्ड ब्रेक होंगे, बॉन्ड फॉर्म होंगे या फिर केमिकल रिएक्शंस होंगे। केमिकल रिएक्शंस होने के लिए पोलैरिटी होना बहुत जरूरी है। पोलैरिटी होगा तो ही केमिकल बॉन्ड होगा, ये तो जाहिर है, राइट। तो, तो इलेक्ट्रॉनिक डिस्प्लेसमेंट के चार टाइप्स है।
It is divided into four types. एक तुम्हारा है इंडक्टिव इफेक्ट। एक काम करता हूं मैं, हाँ यही कलर लेता हूं। चार टाइप, एक है इसका इंडक्टिव इफेक्ट, दूसरा है रेजोनेंस, जो सबसे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है तुमको अगर organic chemistry ठीक से समझना है तो। तीसरा है तुम्हारा electromeric effect, electromeric effect, and चौथा है तुम्हारा हाइपर कॉन्जुगेशन। क्या है? हाइपर कॉन्जुगेशन, ठीक है। तो सबसे पहले इंडक्टिव इफेक्ट। अब इंडक्टिव इफेक्ट है क्या? What is inductive effect? तो इंडक्टिव इफेक्ट में क्या होता है बच्चों, अगर समझ लो कार्बन और क्लोरीन के बीच में बॉन्ड है, जैसे तुम्हारे पास समझ लो, um, वन क्लोरोब्यूटेन है, suppose if you have a one chlorobutane like this, C H three, C H two, C H two, C H two, C L, क्या है? C H three, C H two, C H two, C L, one chlorobutane. अब तुम सभी को पता है कि इलेक्ट्रोनेगेटिविटी की जहां तक बात है बच्चों, क्लोरीन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी तुम्हारे कार्बन से ज्यादा है, राइट? ये तुमको ऑलरेडी पता है कि क्लोरीन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कार्बन से ज्यादा है। तो फिर क्लोरीन क्या करेगा, कार्बन से इलेक्ट्रॉन डेंसिटी अपनी तरफ खींच लेगा, कार्बन से इलेक्ट्रॉन डेंसिटी अपनी तरफ खींच लेगा और उस वजह से क्लोरीन के ऊपर बन जाएगा डेल्टा माइनस। क्या बनेगा? डेल्टा माइनस, और कार्बन के ऊपर बन जाएगा डेल्टा प्लस। अब जैसे ही फर्स्ट वाले कार्बन के ऊपर डेल्टा प्लस बनता है, वो कार्बन हम उसके बाजू वाले जो कार्बन है, यानी कि उसके भाई, कौन? उसके भाई, ये जो कार्बन है ये अपने जो भाई पीछे अटैच है उसको उनकी हेल्प करता है। जैसे अगर भाइयों के बीच में अच्छा खासा प्यार है और एक भाई के ऊपर समझ लो घर में चार भाई है, एक भाई के ऊपर लोन है, तो उस भाई को लोन चुकाने में बाकी के भाई हेल्प करते हैं। तो उसी तरह से जैसे इस कार्बन के ऊपर डेल्टा प्लस चार्ज आता है, ये कार्बन मदद की गुहार लगाता है बाजू वाले कार्बन से, उसको बोलता है कि भाई मेरे ऊपर प्लस चार्ज आ चुका है, थोड़ी हेल्प तू मुझे कर दे। तो ये बाजू वाला बोलता है ओके कूल मैं करता हूं। तो फिर वो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी देगा। अब क्योंकि वो इसको इलेक्ट्रॉन डेंसिटी देगा उस वजह से इसके ऊपर भी आ जाएगा डेल्टा प्लस।
अब भले ही वो डेल्टा प्लस, इस डेल्टा प्लस, अ, पहला जो डेल्टा प्लस है उतना स्ट्रांग नहीं रहेगा। क्यों? क्योंकि ये डायरेक्टली क्लोरीन को अटैच है, वो कार्बन क्लोरीन को वाया दिस कार्बन अटैच्ड है, डायरेक्टली अटैच नहीं है, तो उस वजह से उसके ऊपर डेल्टा प्लस आ गया। अब क्योंकि उसके ऊपर डेल्टा प्लस आ गया तो वो अगले कार्बन से मदद की गुहार लगाता है, तो आगे वाला भी बोलता है ठीक है भाई मैं तुझे हेल्प कर देता हूं, तो कर देता है। और वैसे ही करते करते जो डेल्टा प्लस है वो पूरे चेन में थर्ड नंबर के कार्बन तक फैल जाता है, मैक्सिमम थर्ड है, उसके आगे नहीं। क्यों आगे नहीं? क्योंकि ये, ये जो चौथा कार्बन है ये इस कार्बन से बहुत दूर है। जैसे अगर तुम्हारे ऊपर लोन है तो तुम्हारा सगा भाई तुमको हेल्प करेगा, मैक्सिमम से मैक्सिमम तक कजिन, चाचा का लड़का या मौसी का लड़के तक तुमको हेल्प करेंगे। कोई दूर का, किसी दूर के चाचा का, मामा का, सौतेला कोई बेटा है तो वो तुम्हारी हेल्प नहीं करेगा। वो बोलेगा भाई तेरे ऊपर लोन है, मैं क्या करूं, हम बहुत दूर के रिलेटिव है। उसी तरह से ये जो कार्बन है ये तीनों कार्बन इसकी हेल्प करेंगे, चौथे वाला कार्बन तक डेल्टा प्लस जाएगा नहीं। इसका मतलब ये जो plus charge, the plus charge created in the, the plus charge या partial positive charge created in the first carbon has been induced along the chain, and that is how and that is why it is called as inductive effect. जो प्लस चार्ज फर्स्ट वाले कार्बन में आया वो अलोंग द चेन फैल गया। अब जाहिर सी बात है क्योंकि ये बाकी के जो कार्बन है वो क्लोरीन को डायरेक्टली अटैच नहीं है, उस वजह से डेल्टा प्लस वन जो है पहला वाला, उसका इंटेंसिटी डेल्टा प्लस टू से हमेशा ज्यादा रहेगा। डेल्टा प्लस टू का इफेक्ट डेल्टा प्लस थ्री से और ज्यादा रहेगा, और डेल्टा प्लस थ्री का effect greater than greater than greater than delta plus four रहेगा। इनफैक्ट डेल्टा प्लस फोर तक, यहां तक आते आते इंडक्टिव इफेक्ट पूरी तरह से वैनिश हो जाता है। तो that's how the inductive effect is all about. ठीक है, अब इंडक्टिव इफेक्ट के ना दो टाइप्स है जो मैं आपको अगले पेज पे बका-, बत-, बताता हूं। आई इफेक्ट जो मैंने बोला इंडक्टिव इफेक्ट, इसके दो टाइप है बच्चों। एक है तुम्हारा प्लस आई इफेक्ट एंड दूसरा है माइनस आई इफेक्ट। अब प्लस आई इफेक्ट मतलब जो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी डोनेशन का काम चल रहा है कार्बन को हेल्प करने के लिए, वो प्लस आई इफेक्ट, और जो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी दूर लेके जाने का काम चल रहा है उसको बोलेंगे माइनस आई इफेक्ट। तो जो, जो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी डोनेट करेगा उसको हम लोग बोलेंगे प्लस आई ग्रुप्स, यानी उनको अलग लैंग्वेज में या इसी इसमें ईडीजी भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? ईडीजी। ईडीजी मतलब इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप। क्या बोलते हैं बच्चों? Electron donating group.
ठीक है, वैसे ही माइनस आई इफेक्ट को हम लोग बोलेंगे माइनस आई ग्रुप्स, या उनको ईडब्ल्यूजी भी बोला जाता है। अब ईडब्ल्यूजी मतलब क्या? Electron withdrawing group. EWG मतलब इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप्स। ठीक है, so electron donating groups, electron withdrawing groups. अब, अब प्लस आई ग्रुप्स कौन से कौन से हैं? तो प्लस आई ग्रुप्स हैं ऑल अल्काइल फ्रैगमेंट्स। जितने भी अल्काइल फ्रैगमेंट्स हैं, जितने भी अल्काइल फ्रैगमेंट्स हैं सारे के सारे प्लस आई ग्रुप है। जैसे कि C H three, C two H five, ethyl, C three H seven, propyl, isopropyl, secondary butyl, मतलब यहां से वो मेन चेन को अटैच है, ये टर्शियरी ब्यूटिल। तो ये सारे अल्किल फ्रैगमेंट्स जो है वो प्लस आई ग्रुप इंडिकेट करते हैं, या फिर, अ, ओ माइनस, अ, उसके बाद, अ, एन एच वन माइनस, या फिर, अ, एन आर वन माइनस। तो ये सारे के सारे प्लस आई इफेक्ट दिखाते हैं, यानी जिस कार्बन के ऊपर प्लस चार्ज आता है ये उसको इलेक्ट्रॉन डेंसिटी देने में हेल्प करते हैं। ठीक है, तो ये सारे हो गए alkyl fragment. By the way इसमें और एक चीज है, कार्बन का नंबर जितना ज्यादा होगा उतना प्लस आई इफेक्ट स्ट्रांग होगा। क्या बोल रहा हूं मैं? कार्बन का नंबर जितना ज्यादा होगा उतना प्लस आई इफेक्ट और स्ट्रांग होगा। जैसे कि ये मिथाइल है, इथाइल है, प्रोपिल है, तो प्रोपिल का प्लस आई इफेक्ट सबसे स्ट्रांग होगा इन तीनों में, फिर आएगा इथाइल का, फिर आएगा मिथाइल का, एंड सो ऑन। ठीक है, तो जैसे प्लस आई ग्रुप है वैसे माइनस आई ग्रुप भी होंगे और होते हैं ऑब्वियसली। तो माइनस आई ग्रुप कौन से कौन से हैं? जैसे कि nitro group, nitro group, cyano group, S O three H group, nitro, cyano, right. और उसके बाद है तुम्हारा फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, है ना, nitro, cyano, S O three H, fluorine, chlorine, bromine, iodine, और कौन से कौन से हैं? हाँ, yes, N F three one plus, N H three one plus, N R three one plus, ये सारे क्या है? All of these are electron withdrawing group. In fact और भी है, C O H, C H O, उसके बाद C double bond O R ketonic group, ठीक है, और सबसे लास्ट में हाइड्रोजन आता है। तो ये सारे के सारे इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप्स हैं। ये जब कभी भी बेंजीन, बेंजीन रिंग नहीं, किसी भी अल्काइल चेन को अटैच रहेंगे, बेंजीन रिंग को रहेंगे तो भी करते हैं, किसी अल्काइल चेन को अटैच रहेंगे तो ये इलेक्ट्रॉन डेंसिटी वहाँ से विड्रॉ करेंगे, ठीक है। तो that is what the inductive effect is all about. अब एक्चुअली मैं और डिटेल में नहीं जा सकता क्योंकि ये समरी है, बस इतना ही बता सकता हूं कि जहां तक एसिडिटी की बात है, एसिडिटी की बात है तो इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप जो है they increases the acidity. Electron withdrawing, हमारे पेट की एसिडिटी नहीं बोल रहा हूं मैं, किसी एसिडिक कंपाउंड को अगर इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप अटैच है तो वो उसकी एसिडिटी को और बढ़ा देगा, और इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप जो है वो अगर किसी इलेक्ट-, किसी एसिडिक कंपाउंड को अटैच है तो वो उसकी एसिडिटी को घटा देते हैं, कम कर देते हैं, ठीक है। So that is what all of this plus I and minus I effect is all about, ठीक है। चलो अब आते हैं रेजोनेंस पे। रेजोनेंस सबसे इंपॉर्टेंट, अ, सबसे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है तुम्हारे चारों इलेक्ट्रॉनिक डिस्प्लेसमेंट में से। तो रेजोनेंस में तुमको कैसे समझाऊं, चलो रेजोनेंस में तुमको सिंपली बताता हूं कि रेजोनेंस मतलब क्या होता है कि कोई भी, अ, कोई भी अगर, अ, स्ट्रक्चर है, किसी भी कंपाउंड की, कोई भी मॉलिक्यूल है या कोई भी, अ, मॉलिक्यूल या कोई भी स्पीशीज है, तो वो स्पीशीज अगर सिंगल स्ट्रक्चर में एग्जिस्ट नहीं कर रही है, कोई भी स्पीशीज अगर सिंगल स्ट्रक्चर में एग्जिस्ट नहीं कर रही, मतलब कोई भी स्पीशीज का करेक्ट रिप्रेजेंटेशन, किसी भी मॉलिक्यूल या किसी भी स्पीशीज का करेक्ट रिप्रेजेंटेशन अगर सिंगल स्ट्रक्चर से नहीं किया जा सकता तो उसके लिए तुमको दो या दो से ज्यादा स्ट्रक्चर यूज करने पड़ते हैं ताकि तुम उसको करेक्टली रिप्रेजेंट कर पाओ। तो किसी भी स्ट्रक्चर को करेक्टली रिप्रेजेंट करने के लिए अगर दो या दो से ज्यादा स्ट्रक्चर यूज करने पड़े तो उस कॉन्सेप्ट को बोला जाता है रेजोनेंस। क्या बोला जाता है उसको? रेजोनेंस बोला जाता है। जैसे कि बेंजीन रिंग है, तो जहां तक बेंजीन रिंग का की बात है, तुमने बेंजीन रिंग का स्ट्रक्चर तो देखा ही होगा। तो बेंजीन रिंग का ये जो स्ट्रक्चर मैंने ड्रॉ किया है ये आधा करेक्ट है और आधा रॉन्ग है, पूरा सही नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि बॉन्ड्स ऐसे ट्रांसफर्ड होते हैं लाइक this. फिर ये तुमको देगा दूसरा structure, double bond double bond double bond. अब यहां से फिर से ये ट्रांसफर होगा एंड ये कंटिन्यूअसली चलता रहेगा। तो ये जो दो मैंने ड्रॉ किए, ये एक और ये दो, इनको बोला जाता है, इनको बोला जाता है कैनोनिकल स्ट्रक्चर्स या फिर इनको बोला जाता है रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स। ठीक है, कैनोनिकल स्ट्रक्चर्स और रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स। तो ये पूरे करेक्ट नहीं होते, इन दोनों का एक हाइब्रिड होता है जिसको हम लोग बोलते हैं रेजोनेंस हाइब्रिड, एंड वो रेजोनेंस हाइब्रिड होता है इसका करेक्ट रिप्रेजेंटेशन। ये देखो, तो इसीलिए तुमने कई बार देखा होगा कि हम लोग बेंजीन रिंग को ना ये ऐसा लिखते हैं, तो वो कोई उसका पेट नहीं है या उसकी नाभि नहीं है, ये जो इलेक्ट्रॉन पाई इलेक्ट्रॉन डेंसिटी जो घूम रही है वो हम लोग यहाँ पे दिखाते हैं, तो उसको बोलते हैं रेजोनेंस। ठीक है, अब ये मैंने जो रेजोनेंस मैं तुमको बताने वाला हूं यहां पे खास करके, अब वो कॉन्जुगेटेड सिस्टम का ही रेजोनेंस होता है, लेकिन मैं तुमको, अ, बेंजीन रिंग को एज अ रेफरेंस ले लूंगा कॉन्जुगेटेड सिस्टम का। कॉन्जुगेटेड सिस्टम का एग्जांपल के तौर पे मैं बेंजीन लूंगा, और कोई अगर बेंजीन रिंग में इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ा रहा है तो वो प्लस आर ग्रुप, कोई बेंजीन रिंग में इलेक्ट्रॉन डेंसिटी घटा रहा है तो माइनस आर ग्रुप, इस तरह से। वैसे कॉन्जुगेटेड सिस्टम्स तो अल्कीन्स का भी होता है, अल्कीन का भी कॉन्जुगेटेड सिस्टम होता है, अल्काइंस का भी होता है, लेकिन हम लोग बेंजीन को एज अ रेफरेंस लेंगे कॉन्जुगेटेड सिस्टम के तौर पे, एंड बेंजीन रिंग में जो कोई भी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी घटा रहा है, कम कर रहा है या बढ़ा रहा है, उसका हम लोग देखेंगे। ठीक है, क्योंकि तुमको, अ, जहां तक तुम्हारा सीईटी या NEET या जो भी एग्जाम तुम अभी देने वाले हो उसमें उसकी ज्यादा आवश्यकता है। ठीक है, तो चलिए, तो अभी हम लोग देखते हैं types of resonance. By the way, resonance को आर जो हम लोग लिखते हैं ना, आर इफेक्ट, उसके जगह पे बहुत सारे, मतलब बहुत सारे जगह पे उसके जगह पे मेसोमेरिक इफेक्ट भी लिखा जाता है। मैंने क्या कर दिया, मेरो कर दिया, मीजो या मेसोमेरिक इफेक्ट, यानी plus M effect, mesomeric effect. ठीक है, तो अब इसके दो टाइप्स है, एक है इसका प्लस आर इफेक्ट, तो प्लस आर इफेक्ट में ऑब्वियसली होंगे तुम्हारे प्लस आर वाले ग्रुप। अब प्लस आर वाले ग्रुप कौन से कौन से हैं, जिनके पास या तो लोन पेयर होगा या जिनके पास या तो नेगेटिव चार्ज होगा। जैसे कि ये देखो, OH, phenol, OR, ether, उसके ये हो गया, या फिर ओ माइनस। ये अटैचमेंट जो दिख रही है इस साइड पे, ये इस साइड से बेंजीन रिंग है, ठीक है ना। ये तुमको लगेगा कहाँ पे अटैच हो रहे हैं, तो ये बेंजीन रिंग को अटैच हो रहे हैं सारे के सारे, ठीक है। वैसे ही इस साइड से ऑक्सीजन का तो हो गया, वैसे ही नाइट्रोजन का NH2 हो सकता है, या NHR हो सकता है, या NR2 हो सकता है, आ, या फिर NH1 minus हो सकता है, या NR1 minus हो सकता है, एंड सो ऑन।
ये छोड़ के तुमको बेंजीन रिंग को कार्बेनियन भी अटैच मिल जाएगा। कार्बेनियन मतलब आर ना तुम्हारा C H two one minus, ये भी मिल सकता है। यहां पे भी प्लस आर इफेक्ट ही होता है, या फिर सी एच आर ये अटैच हो सकता है नेगेटिव चार्ज के तौर पे, या फिर C R, C R negative charge ये अटैच हो सकता है, ठीक है। आ, यहां पे मैंने क्या किया, अच्छा सी आर टू होगा वो, right right, C R two ये हो सकता है, या फिर न्यूट्रल, सिर्फ न्यूट्रल सी एच थ्री भी अटैच हो सकता है, न्यूट्रल सी एच थ्री या सी एच टू आर या सी एच आर, बस इस कार्बन के ऊपर हाइड्रोजन होना चाहिए, ठीक है। वैसे ये जो नीचे वाला मैंने बताया है ये जाएगा हाइपर कॉन्जुगेशन में, कहां पे जाएगा, this will go into the hyper conjugation, ठीक है। लेकिन तुम उसको रेजोनेंस के इसमें पकड़ सकते हो वैसे, ठीक है। तो अभी मैं सब तो तुमको नहीं बता सकता, लेकिन ये जो OH वाला है इसका प्लस आर इफेक्ट मैं तुमको बताऊंगा, ठीक है। पहले सबको इंट्रोडक्शन दे देते हैं। प्लस आर इफेक्ट हो गया, अब माइनस आर इफेक्ट। अब माइनस आर इफेक्ट मतलब जाहिर सी बात है कि वो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी क्या करेगा, it would withdraw और pull electron density, it will withdraw और pull electron density away from conjugated system, away from conjugated system. यहां पे, यहां पे वो कॉन्जुगेटेड सिस्टम में ने बेंजीन ली है, जैसे मैंने तुमको स्टार्टिंग में ही बताया, ठीक है। और यहां पे प्लस आर इफेक्ट सिस्टम क्या करता है, it donates, क्योंकि ये इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप है ना, ईडीजी है ना, मैंने इंडक्टिव इफेक्ट में बताया था, वही EDG and EWG, EDG donating electron density, donating electron density to the conjugated system, to the conjugated system. यहां पे तुम्हारी कॉन्जुगेटेड सिस्टम कौन है, फिर से वही बेंजीन रिंग, ठीक है। अब माइनस आर वाले ग्रुप कौन से कौन से हैं, फिर से जैसे हमने नाइट्रो देखा था पहले, नाइट्रो ग्रुप तुम्हारा माइनस आर वाला ग्रुप है, C H O benzene ring को अटैच होने वाला, सी ओ आर ये भी इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग है, साइनो इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग है, COH इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग है, कार्बोनिल COCl इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग है, अमाइड CONH2 इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग है। ये सारे इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग है। और कार्बोकैटायन भी है, जैसे यहाँ पे कार्बेनियन आया था, मैंने यहाँ पे कार्बेनियन हाँ बताया था, ये क्या कार्बेनियन बताया था, वैसे यहाँ पे भी कार्बोकैटायन होगा ना, है ना, कार्बोकैटायन C H two one plus या C H R one plus या फिर C R two one plus, तो ये सारे कार्बोकैटायन, तो ये सारे ग्रुप होंगे तुम्हारे इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप, ठीक है। अब इनके वजह से रेजोनेंस कैसे होगा वो हम लोग फास्ट फॉरवर्ड देख लेते हैं, ठीक है। तो पहले हम लोग देखते हैं यहाँ पे प्लस आर इफेक्ट। तो प्लस आर इफेक्ट के तो इफेक्ट में हम एज अ रेफरेंस फिनॉल लेते हैं, ठीक है। क्या लेते हैं? फिनॉल। अब तुम सभी को पता है फिनॉल में जो ऑक्सीजन है उस ऑक्सीजन के ऊपर क्या है? लोन पेयर है। अब अगर लोन पेयर है और ये डबल बॉन्ड के साथ कॉन्जुगेशन में है तो वो ये लोन पेयर तुम्हारे कार्बन ऑक्सीजन को डबल बॉन्ड बनाने के लिए दे देगा। अब जैसे ही वो डबल बॉन्ड बनाने के लिए दे देगा, ऑब्वियसली यहाँ पे बन जाएगा डबल बॉन्ड और ऑक्सीजन के ऊपर आ जाएगा प्लस चार्ज। अब जब ऑक्सीजन के ऊपर प्लस चार्ज आया है, जब ये इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर होकर यहाँ पे डबल बॉन्ड बन रहा है, तो ये जो कार्बन है ना जिसको OH अटैच है, उस कार्बन की वैलेंसी 5 हो सकती है और कार्बन की वैलेंसी 5 होना पॉसिबल नहीं है, इसलिए ये बॉन्ड ब्रेक हो जाता है एंड इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इस कार्बन पे आ जाती है इधर नेगेटिव चार्ज, ठीक है। इसको अगर तुमको थोड़ा सा घूमी घूमी लग रहा है दिमाग में तो तुम इसको काउंटिंग कर सकते हो। काउंटिंग कैसा, ये देखो, ये इसको पहला काउंट पकड़ने का 1 2 3, थर्ड नंबर पे नेगेटिव चार्ज गया है, बराबर। अब इसके बाद देखो नेगेटिव चार्ज आगे कैसे घूमेगा, यहां से इधर जाएगा, ये बॉन्ड यहां से ब्रेक होके यहां पे जाएगा। अब तुमको ये क्या देगा, देखो ओ डबल बॉन्ड, यहां पे hydrogen plus charge, negative charge इधर आ गया, डबल बॉन्ड डबल बॉन्ड, यहां पे आ गया नेगेटिव चार्ज। अब तुमने अगर ठीक से देखा ना बच्चों, तो यहां पे भी देखो नेगेटिव चार्ज कैसे गया है, 1 2 3, देखो बराबर थर्ड नंबर पे नेगेटिव चार्ज आया है। वही तो मैं बोल रहा था, 1 2 3 1 2 3। अब इसके बाद भी वैसा ही होगा, ये नेगेटिव चार्ज यहां से इधर आएगा, जैसे इधर आएगा ये डबल बॉन्ड ब्रेक होकर नेगेटिव चार्ज इधर ट्रांसफर हो जाएगा। That means you would here have this.
Double bond O H, यहाँ पे plus charge, double bond, double bond, यहाँ पे आ गया नेगेटिव चार्ज। अब तुम यहाँ पे फिर से काउंटिंग कर सकते हो, देखो one two three, one two three, बराबर नेगेटिव चार्ज थर्ड पे गया है। अब यहाँ पे भी वैसे ही थर्ड पे जाएगा, ये देखो एक दो तीन। अब ये जो नेगेटिव चार्ज आया है फिर से यहाँ से इधर जाएगा, ये बॉन्ड ब्रेक होके electrons would get transfer back to this oxygen. तो इस तरह से ये रेजोनेंस होगा। अब अगर तुमने ये स्ट्रक्चर ठीक से देखा होगा तो तुमने नोटिस किया होगा कि जो तुम्हारा बेंजीन रिंग है ना, जहाँ पे OH अटैच है, ये वाला, उसके, उसके ये पोजीशन, ये पोजीशन और ये पोजीशन पे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी गई है। ये कौन सी पोजीशन है? ऑर्थो, ऑर्थो एंड पैरा। ये बीच वाला जो है वो मेटा पोजीशन है, वहाँ पे नेगेटिव चार्ज नहीं गया। इसका मतलब ये फिनॉल का रिएक्शन अगर मैंने किसी इलेक्ट्रोफाइल के साथ किया, इलेक्ट्रोफाइल क्या है हम ऑलरेडी देख चुके हैं, राइट। अगर इस फिनॉल का रिएक्शन मैंने किसी इलेक्ट्रोफाइल के साथ किया तो इलेक्ट्रोफाइल को इलेक्ट्रॉन डेंसिटी चाहिए, तो वो आने वाला इलेक्ट्रोफाइल फिनॉल के या तो ऑर्थो पोजीशन पे जाएगा या तो पैरा पोजीशन पे जाएगा। मेटा पोजीशन पे कभी नहीं जाएगा क्योंकि मेटा पोजीशन पे नेगेटिव चार्ज गया ही नहीं है, इसीलिए ये सारा बताने का रीजन ही वो था, ठीक है। चलो अब हम लोग देखते हैं माइनस आर इफेक्ट। और याद रखना मैंने organic chemistry का जो रेजोनेंस लिया है वो तुमको ट्वेल्थ में हेल्प करने के लिए जितना है उतना ही बता रहा हूँ मैं। इलेवेंथ के बेसिक्स जो है वो पूरे के पूरे इसमें कवर नहीं हो सकते, जैसे, अ, stabilization of different resonating structures, कौन सा रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर ज्यादा स्टेबल होगा कौन सा कम स्टेबल होगा, वो मैं कवर नहीं कर रहा हूँ। मैं तुमको ट्वेल्थ में हेल्प हो उतना ही इलेवेंथ का बता रहा हूँ, ठीक है बच्चों, क्योंकि कुछ लोग बोल सकते हैं सर आपने ये नहीं बताया, आपने वो नहीं सांगा, ठीक है। तो माइनस आर इफेक्ट, तो माइनस आर इफेक्ट हम लोग एग्जाम्पल लेते हैं ना, अम, बेंजाल्डिहाइड का लेते हैं, चलो C double bond O H. तो जैसे मैंने पहले ही बोला ये इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है, तो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी तुम बेंजीन रिंग से खींचोगे। कैसे? यहाँ से इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इधर जाएगी, ये बॉन्ड ब्रेक होगा, यहाँ पे भी प्लस चार्ज आएगा, वो वैसा ही होगा वन टू थ्री, मैं दिखाता हूँ, देखो। तो यहाँ के जो इलेक्ट्रॉन्स है ना, यहाँ के वो इलेक्ट्रॉन यहाँ से ऐसे इधर गए, तो इसका मतलब यहाँ पे आएगा तुम्हारा प्लस चार्ज। पहले के डबल बॉन्ड ये वैसे के वैसे ही है, यहाँ पे बन जाएगा double bond C O minus और यहाँ पे एच।
राइट। तो देखो बराबर 1 2 3, थर्ड नंबर पे पॉजिटिव चार्ज आया। अब जैसे वहां पे पॉजिटिव चार्ज आया सेम ऐसा यहां पे भी होगा, 1 2 3। देखो अभी अब ये प्लस चार्ज है तो इस प्लस चार्ज को हेल्प करने के लिए ये डबल बॉन्ड आएगा, ये डबल बॉन्ड यहां से ऐसा ऊपर ट्रांसफर होगा, जैसे ऊपर ट्रांसफर होगा यहां पे प्लस चार्ज आएगा। फिर से मैं तुमको काउंटिंग दिखाता हूं चाहिए तो 1 2 3, यहां पे भी देखो 1 2 3। अब बराबर थर्ड नंबर पे तुम्हारा पॉजिटिव चार्ज आने वाला है। So double bond C O minus H, देखो उसके बाद फिर से 1 2 3, बराबर ये थर्ड नंबर पे तुम्हारा पॉजिटिव चार्ज आएगा। डबल बॉन्ड यहां से यहां शिफ्ट होगा, जैसे ही वो शिफ्ट हो गया you will get this double bond double bond, यहां पे आ गया plus charge, double bond C O minus H. अब इसके बाद में क्या होगा, फिर से negative charge will go back to its original position, double bond transfer होगा and you will get your structure back. So that's how the minus R effect happens. अब अगर आप तुम यहां पे गौर करोगे तुमको पता चलेगा कि जिस पोजीशन को सी एच ओ अटैच था ना ये, उसके बराबर, उसके बराबर ऑर्थो, ऑर्थो और पैरा पोजीशन पे प्लस चार्ज गया। देखो तो यहां पे मैं लिख देता हूं प्लस वन बाई थ्री चाहिए तो plus one by three, plus one by three, plus one by three. जैसे यहां नेगेटिव चार्ज गया था minus one by three, one by three and minus one by three. जैसे यहां पे plus one by three, plus one by three, plus one by three, तो वो पोजीशन इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है। तो इसका मतलब अगर कोई इलेक्ट्रोफाइल जिसको इलेक्ट्रॉन डेंसिटी की जरूरत है वो यहां पे आएगा तो वो उस यहां पे उस ऑर्थो और पैरा पोजीशन पे नहीं जाएगा, वो जाएगा मेटा पोजीशन पे, क्योंकि मेटा पोजीशन वैसे तो इलेक्ट्रॉन रिच नहीं है लेकिन एटलीस्ट न्यूट्रल तो है, इन लो, इन तीन पोजीशन की तरह पॉजिटिवली चार्ज तो नहीं है ना। तो इसी वजह से माइनस आर इफेक्ट या माइनस आर ग्रुप जब बेंजीन रिंग में होता है वो इलेक्ट्रोफिलिक एरोमेटिक सब्स्टिट्यूशन के लिए मेटा डायरेक्टिव बन जाता है। और अगर इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप है बेंजीन रिंग में जैसे इस तरह से, तो वो इलेक्ट्रोफिलिक एरोमेटिक, एरोमेटिक सब्स्टिट्यूशन के लिए ऑर्थो या पैरा डायरेक्टिव बन जाता है। ठीक है, so I hope this much is enough for you to understand what is resonance. ठीक है, अभी तीसरा था हमारा इलेक्ट्रो, इलेक्ट्रोमेरिक इफेक्ट। इलेक्ट्रोमेरिक इफेक्ट ना बहुत सिंपल सी चीज है, मैं तुमको बताता हूं। समझ लो तुम्हारे पास अल्कीन है, ये ऐसा। अब इस अल्किन में अगर मैंने डाल दिया H plus ion, क्या डाला? H plus ion, तो H plus ion तो इलेक्ट्रोफाइल है। जैसे इलेक्ट्रोफाइल मैंने स्टार्टिंग में तुमको नहीं बताया होगा, सब तो मैंने बता दिया, बस एक ही इलेक्ट्रोफाइल रह गया था और वो इलेक्ट्रोफाइल था तुम्हारा H plus ion. H plus ion is also an electrophile, वो भी तुम्हारा इलेक्ट्रोफाइल ही होता है, ठीक है। तो वो जो H plus ion की मैं बात कर रहा हूं, वो इलेक्ट्रोफाइल मैंने अल्किन में डाला। तो अल्किन में बेटा ये जो है ना, इसको मैं ठीक से रिप्रेजेंट अगर करूं तो तुमको दिखेगा कि C H two, C H two, ये सिंगल बॉन्ड, ये सिंगल बॉन्ड है तुम्हारा, और ये जो है ये और ये, ये क्या है तुम्हारी, ये इसकी पाई इलेक्ट्रॉन डेंसिटी है। तुम बोलोगे ये क्या है, तो जाहिर सी बात है ये इसकी पाई इलेक्ट्रॉन डेंसिटी है। और तुमको पता होगा कि बच्चों pi electron density is loosely held. Pi electron density क्या होती है? लूजली हेल्ड होती है, यानी वो इजीली एक्सेसिबल होती है। और H plus तुम्हारा क्या है? H plus तुम्हारा इलेक्ट्रोफाइल है, उसको चाहिए इलेक्ट्रॉन डेंसिटी, और ये पाई इलेक्ट्रॉन डेंसिटी उसको इलेक्ट्रॉन डेंसिटी देने के लिए हमेशा रेडी होती है। तो ये अपनी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी उस H plus ion को दे देता है। अब अगर देगा तो H plus ion के पास तो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी नहीं है, उसको अगर बॉन्ड बनाना है तो उसको दो इलेक्ट्रॉन चाहिए, पूरे के पूरे दो, उसके पास एक भी नहीं है। तो दोनों इलेक्ट्रॉन, ये एक पाई बॉन्ड है ना, ये पाई इलेक्ट्रॉन डेंसिटी जो, जो मैंने ऊपर नीचे लिखी ना, आधी ऊपर आधी नीचे, वो दोनों मिला के पूरे दो इलेक्ट्रॉन्स हैं, ठीक है। तो ये पाई इलेक्ट्रॉन डेंसिटी, ये कार्बन जो है इस H plus ion को डोनेट कर देता है। अब क्वेश्चन ये है कि कौन सा कार्बन करेगा, ये करेगा, ये करेगा, तो डिपेंड करता है। या जहां तक इस एग्जाम्पल की बात है तो यहां पे कोई भी दे सकता है, क्योंकि दोनों सेम ही है, C H two, C H two. किसी ने भी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी दी, जिस किसी कार्बन ने दी, तो दूसरे कार्बन के ऊपर आ जाएगा पॉजिटिव चार्ज। क्यों बताता हूं। समझ लो ये कार्बन ने उसको इलेक्ट्रॉन डेंसिटी दे दी, तो ये कार्बन क्या करेगा, ये कार्बन ने इस बाजू वाले कार्बन के साथ जो पाई बॉन्ड बनाया था ना, उस पाई बॉन्ड के जो दो इलेक्ट्रॉन से दोनों के दोनों वो निकालता है और H plus ion को दे देता है। अब इस H plus ion को तो इलेक्ट्रॉन मिल गए, उस H plus ion का और इसका तो बॉन्ड बन गया, लेकिन ये जो पहला लेफ्ट वाला सी एच टू है उसकी तो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी चली गई ना, उसके इलेक्ट्रॉन, उसकी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इस कार्बन ने उसको दे दी, तो क्योंकि इसकी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी चली गई है उसके ऊपर आएगा प्लस चार्ज, एंड उसी को हम लोग क्या बोलते हैं बच्चों, कार्बोकैटायन।
तो that's how carbocations can be generated. ये देखो C H two plus charge, C H three लिख सकता हूं मैं इधर, लेकिन मैं यहां पे सी एच टू और जो नया आने वाला हाइड्रोजन है उसको ऐसे लिखता हूं ताकि तुमको दिख जाए ये वहीं से आया है। तो इसके ऊपर आ गया प्लस चार्ज। तो ये जो मैंने अभी किया that is called as electromeric effect. यानी तुमको अगर अल्किन को रिएक्टिव बनवाना है, अल्किन वैसे उतना रिएक्टिव नहीं होता, लेकिन अल्किन को अगर तुमको रिएक्टिव बनाना है तो तुमको उसमें ऐसा कोई रिएजेंट डालना पड़ेगा जिस वजह से तुम्हारा अल्किन रिएक्टिव बन जाए। अब ये कार्बोकैटायन बना है तो अब, अब इस कार्बोकैटायन के ऊपर तुम किसी भी न्यूक्लियोफाइल का अटैक करवा सकते हो। अदरवाइज तुम नॉर्मल अल्किन लेते और न्यूक्लियोफाइल डालते तो वो अटैक नहीं करता, लेकिन जैसे मैंने H plus ion डाला पोलैरिटी डेवलप्ड हो गई और उस पोलैरिटी की वजह से अब उसके ऊपर न्यूक्लियोफाइल अटैक कर सकता है। तो ये डेवलपमेंट ऑफ पोलैरिटी मतलब क्रिएशन ऑफ पोलैरिटी, और कुछ कुछ, कुछ कुछ केस में ना एनहांसमेंट ऑफ पोलैरिटी भी होता है। जैसे कार्बोनिल कंपाउंड का, अ, कार्बोनिल कंपाउंड में सी डबल बॉन्ड होता है, कार्बन के ऊपर डेल्टा प्लस होता है, उसमें अगर मैंने बी एफ थ्री डाला तो जो कार्बन का डेल्टा प्लस है ना, उसका डेल्टा प्लस का जो इंटेंसिटी है वो बढ़ जाता है, मतलब उसकी पोलैरिटी एनहांस्ड हो जाती है। तो ये एनहांसमेंट ऑफ पोलैरिटी, ये जो मैं अभी बोल रहा हूं, ये एनहांसमेंट ऑफ पोलैरिटी या क्रिएशन ऑफ पोलैरिटी है, उसी को बोला जाता है इलेक्ट्रोमेरिक इफेक्ट, और ये organic chemistry में बहुत इंपॉर्टेंट होता है। ठीक है, चलो तो ये इफेक्ट भी हो गया। अब लास्ट वाला हाइपर कॉन्जुगेशन। अब ये हाइपर कॉन्जुगेशन क्या होता है? Hyper conjugation is nothing but sigma p orbital overlap. Sigma p orbital overlap जो होता है उसी को हम लोग बोलते हैं हाइपर कॉन्जुगेशन। ये कैसे होता है मैं दिखाता हूं। जैसे तुम्हारे पास अगर ये अल्कीन है, ये देखो, आ, इसको ना मुझे अगले पेज पे ही लिखाना पड़ेगा क्योंकि यहां पे वो पॉसिबल नहीं है। ठीक है, चलो अब इसी हाइपर कॉन्जुगेशन से हम लोग देखेंगे stability of carbocation and stability of carbanion as well. वैसे कार्बेनियन का स्टेबिलिटी तो हम इंडक्टिव इफेक्ट में भी देख सकते थे। तो देखो हाइपर कॉन्जुगेशन में क्या होता है, एच सी एच, यहाँ पे, अ, C H double bond C H two. तो ये जो ऑर्बिटल है यहाँ पर ये पाई इलेक्ट्रॉन्स है, राइट, फील्ड पाई इलेक्ट्रॉन्स है। तो ये फील्ड पाई इलेक्ट्रॉन्स में क्या होता है, ये जो कार्बन है ये कार्बन ये बॉन्ड को ब्रेक करता है और यहां पे डबल बॉन्ड बन जाता है। अब जैसे डबल बॉन्ड यहां से यहां पे बनेगा इस कार्बन की, ये सेंटर वाला जो कार्बन है उसकी वैलेंसी पाँच हो सकती है, इसलिए वो ये बॉन्ड ब्रेक करता है एंड नेगेटिव चार्ज इस कार्बन के ऊपर ट्रांसफर हो जाता है। तो फिर ये तुमको देगा H C H double bond C H, अब इसके ऊपर आ गया C H two one minus, और यहाँ पे इस हाइड्रोजन के ऊपर क्या आ गया, प्लस चार्ज। अब ये जो कार्बन हाइड्रोजन है प्लस चार्ज वाला, वो उसके विसिनिटी में ही रहता है, निकल नहीं जाता, ठीक है। तो ये हुआ। अब इसके बाद ये इलेक्ट्रॉन एक बार एक प्लस चार्ज एक हाइड्रोजन के ऊपर आ गया, अब उसको दूसरा हाइड्रोजन हेल्प करता है। ये बोलता है भाई चल अब मैं तेरा H plus ion लेता हूं, मुझे दे दे इलेक्ट्रॉन, चल। तो ये बोलता है ठीक है भाई धन्यवाद। अब ये बाजू वाले हाइड्रोजन के ऊपर आ जाएगा प्लस चार्ज, बाकी ये जो जैसे था वैसा का वैसा ही रहेगा, बाद में ये करेगा, ऐसा ये चलता ही रहेगा। तो बेसिकली ये प्लस चार्ज तीन इस हाइड्रोजन के ऊपर ट्रांसफर हो जाएगा। तो यहाँ पे ये जो है ना, ये सिग्मा ऑर्बिटल है, क्या है, सिग्मा, और इसके पास क्या है, पी ऑर्बिटल। तो ये sigma orbital and P orbital का ओवरलैप हो रहा है, ठीक है। ये तो हो गया इसका अल्कीन का। अब मैं तुमको बताता हूँ कार्बोकैटायन का कैसा होता है। देखो तो कार्बोकैटायन जैसा मैंने तुमको थोड़ी देर पहले बताया था, ये प्लस चार्ज मतलब यहाँ पे क्या होता है, एम्प्टी ऑर्बिटल। तो अगर इसको समझ लो एक ही कार्बन अटैच है, ये ऐसा। अब ये क्या है, एम्प्टी पी ऑर्बिटल है, ये क्या है, फील्ड पी ऑर्बिटल है, सॉरी फील्ड सिग्मा ऑर्बिटल है। तो ये फील्ड सिग्मा ऑर्बिटल अपनी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इस कार्बन को दे देता है और जो प्लस चार्ज है वो हाइड्रोजन खुद सह लेता है। तो इसका मतलब ये तुमको देगा H C H double bond C H C H, अब इस हाइड्रोजन के ऊपर आ जाएगा प्लस चार्ज, फिर बाद में ये प्लस चार्ज ये बाजू वाले हाइड्रोजन के ऊपर आ जाएगा, carbon hydrogen carbon hydrogen plus charge double bond C H C H, फिर बाद में ये इलेक्ट्रॉन्स यहाँ से यहाँ ट्रांसफर होंगे और इस हाइड्रोजन के ऊपर आ जाएगा plus charge, like that. And lastly ये इलेक्ट्रॉन्स यहाँ से यहाँ ट्रांसफर होंगे and you will get your original structure back. So basically ये होने के लिए जो डबली बॉन्डेड सिस्टम है ना, ये वाली, ये देखो, इसके बाजू में जो कार्बन है ना, ये जिसको हम लोग बोलते हैं अल्फा कार्बन, उस अल्फा कार्बन के ऊपर होने चाहिए हाइड्रोजन, जिसको हम लोग बोलते हैं अल्फा हाइड्रोजन। क्या बोलते हैं? Alpha hydrogen. तो अल्फा हाइड्रोजन होगा तो ही एंड तो ही ये होगा, ठीक है। यहाँ पे भी देखो, यहाँ पे अल्कीन तो नहीं है, कार्बोकैटायन है, तो कार्बोकैटायन मतलब तुम्हारा फंक्शनल ग्रुप ये हो गया, तो इसको जो कार्बन अटैच है वो ये कार्बन अल्फा कार्बन, और उसको जो हाइड्रोजन अटैच है उसको तुम बोलोगे अल्फा हाइड्रोजन। तो ये तीन अल्फा हाइड्रोजन है, इसलिए तुमको तीन हाइपर कॉन्जुगेटिव स्ट्रक्चर्स मिले और उस वजह से इस कार्बोकैटायन की स्टेबिलिटी बड़ी है। तो इसी को हम लोग बोलते हैं, ये क्या था तुम्हारा, this was your primary carbocation. अब सोचो प्राइमरी कार्बोकैटायन तीन हाइपर कॉन्जुगेटिव स्ट्रक्चर अगर बना रहा है, तो अगर तुम्हारे पास समझ लो तर सेकेंडरी कार्बोकैटायन है, ये देखो ये तुम्हारा सेकेंडरी आर प्लस यानी कार्बोकैटायन, तो यहां पे इसके पास देखो कितने अल्फा हाइड्रोजन है, ये भी अल्फा ये भी अल्फा, इसके पास टोटल है सिक्स अल्फा हाइड्रोजन। तो जो प्राइमरी कार्बोकैटायन में तीन हाइपर कॉन्जुगेटिव स्ट्रक्चर बने थे, यहां पे छह हाइपर कॉन्जुगेटिव स्ट्रक्चर बनेंगे और प्लस चार्ज छह जगह जाके डीलोकलाइज होगा। अब इस वजह से क्या होगा, इस वजह से इसकी स्टेबिलिटी बढ़ेगी, इसलिए सेकेंडरी कार्बोकैटायन प्राइमरी से भी ज्यादा स्टेबल होता है। और इसके बाद आता है तुम्हारा टर्शियरी। टर्शियरी की अगर मैं बात करूं, ये देखो टर्शियरी कार्बोकैटायन। अब अगर सेकेंडरी इतना स्टेबल था तो टर्शियरी कार्बोकैटायन की जहां तक बात है, इसके पास देखो तीन अल्फा कार्बन है और इसके पास नाइन अल्फा हाइड्रोजन है। तो नाइन अल्फा हाइड्रोजन मतलब नाइन हाइपर कॉन्जुगेटिव स्ट्रक्चर्स, मतलब नौ जगह प्लस चार्ज घूमेगा, तो उस वजह से उसकी स्टेबिलिटी और बढ़ेगी। That is why tertiary carbocation is most stable. इसलिए पहले आता है टर्शियरी कार्बोकैटायन स्टेबिलिटी वाइज, फिर सेकेंडरी कार्बोकैटायन, फिर प्राइमरी कार्बोकैटायन, एंड लास्टली आता है तुम्हारा जीरो डिग्री या मिथाइल कार्बोकैटायन, क्योंकि इसके पास अल्फा कार्बन है ही नहीं, ना ही अल्फा हाइड्रोजन है, क्योंकि यहां पे एक ही कार्बन है ना। अगर कार्बन एक ही होगा तो अल्फा कार्बन और अल्फा हाइड्रोजन का सवाल उठता ही नहीं। इसलिए कार्बोकैटायन का स्टेबिलिटी ऑर्डर होता है tertiary, secondary, primary and zero degree. जहां तक कार्बनियन, सॉरी, जहां तक फ्री रेडिकल की बात है तो ये प्लस चार्ज के जगह पे ना कार्बन फ्री रेडिकल को, सिंगल इलेक्ट्रॉन जो होता है ना उसको इमेजिन करो, तो सिंगल इलेक्ट्रॉन होगा तो उसके भी हाइपर कॉन्जुगेटिव स्ट्रक्चर ऐसे ही मिलेंगे जैसे कार्बोकैटायन के मिल रहे थे। तो उस वजह से कार्बन फ्री रेडिकल का भी स्टेबिलिटी टर्शियरी कार्बोकैटायन की तरह ही होता है। Tertiary carbon free radical, secondary carbon free radical, primary carbon free radical and methyl carbon free radical. So that's how the stabilization happens. ठीक है, सो आई होप ये सारे इफेक्ट आपको बहुत अच्छी तरह से समझ में आ चुके होंगे। ठीक है, चलो, and lastly we are going to see iupac nomenclature. अब इन जितने भी टॉपिक हमने देखे उनमें सबसे बड़ा टॉपिक iupac nomenclature है। तो iupac nomenclature समराइज करना तो बहुत मुश्किल है, मतलब ये छोटे से लेक्चर में पॉसिबल नहीं है, लेकिन जितना हो सके मेन मेन चीजें मैं तुमको बता देता हूं। जैसे तुम सभी को पता है सबसे पहला रूल अपना क्या होता है बच्चों, लॉन्गेस्ट चेन, राइट। सबसे बेसिक रूल होता है you need to select the longest chain. जैसे अगर ये चेन है तो तुम काउंटिंग जब इसकी करोगे तो कैसे करोगे, रुको थोड़ा सा और बड़ा कर देता हूं मैं, ये वाला। अब तुम इसके काउंटिंग कैसे करोगे, वन टू थ्री फोर ऐसे करोगे या वन टू थ्री फोर फाइव ऐसे, सॉरी वन टू थ्री फोर फाइव ऐसे करोगे, right. This is the correct way of counting. ये सही वे, ये गलत वे है। क्यों? क्योंकि तुमको लॉन्गेस्ट चेन चाहिए, you should select the longest chain. ये सबसे पहला रूल है, राइट। दूसरा रूल क्या है, सब्सटीट्यूएंट्स, सब्सटीट्यूएंट्स और फंक्शनल ग्रुप जो भी होगा, एफ जी, एफ जी मतलब फंक्शनल ग्रुप, सब्सटीट्यूएंट्स या functional group should come at as low number as possible in counting. तुम जब काउंटिंग कर रहे हो तो सब्सटीट्यूएंट या ब्रांचिंग जितने कम नंबर पे आए उतना कम नंबर पे वो आना चाहिए। जैसे कि ये तुम्हारा कंपाउंड है तो तुम इसकी काउंटिंग कैसे करोगे, वन टू थ्री फोर ऐसे करोगे या वन टू थ्री फोर ऐसे करोगे? तो जो पीला वाला है that is the correct way of counting, जो व्हाइट वाला है that is the wrong way of counting. क्यों? क्यों बच्चों? क्योंकि यहां पे ब्रांचिंग जो पीला वाला है उसमें ब्रांचिंग सेकंड नंबर पे आ रही है और जो व्हाइट वाला है उसमें ब्रांचिंग थर्ड नंबर पे आ रही है। तो ब्रांचिंग तुम्हारी से, कम से कम नंबर पे आनी चाहिए, ठीक है। अम, और एक इंपॉर्टेंट रूल है, बिटवीन, बिटवीन टू और मोर सब्स्टिट्यूएंट्स, मतलब अगर किसी जगह पे मिथाइल है और इथाइल भी है और प्रोपिल भी है, like that, between two और मोर सब्स्टिट्यूएंट्स Alphabetical order, alphabetical order is to be followed. क्या फॉलो होना चाहिए? अल्फाबेटिकल ऑर्डर फॉलो होना चाहिए, ठीक है। जैसे कि, अ, समझ लो तुम्हारे पास कोई कंपाउंड है ऐसा, ये वाला, यहाँ पे समझ लो मिथाइल है और यहाँ पे इथाइल है। तो अब जब तुम इसकी काउंटिंग स्टार्ट करोगे तो काउंटिंग तो मैं कहीं से भी स्टार्ट कर सकता हूं, बस मुझे उस साइड से करनी है जिस साइड से ब्रांचिंग कम नंबर पे आए। तो मैंने अगर लेफ्ट से स्टार्ट किया इधर से, तो वन टू थ्री फोर, चौथे नंबर पे पहली ब्रांचिंग आ रही है, वहां से स्टार्ट किया one two three, third number पे पहली ब्रांचिंग आ रही है, तो मुझे काउंटिंग वहीं से स्टार्ट करनी पड़ेगी, one two three four five six seven, यानी कि ये तुम्हारा हेप्टेन है। इतना तो जाहिर सी बात है, क्लियर है तुमको, it's a heptane. Third number पे ये कौन सा सब्स्टिट्यूएंट है? मिथाइल है। फोर्थ नंबर पे ये कौन सा है? इथाइल है। अब मिथाइल तो तुम्हारा थर्ड नंबर पे है, इथाइल तुम्हारा फोर्थ नंबर पे है, तो मतलब काउंटिंग के हिसाब से देखा जाए तो मिथाइल पहले आ रहा है, इथाइल बाद में आ रहा है। लेकिन iupac, iupac क्या कह रहा है? अकॉर्डिंग टू iupac के अल्फाबेटिकली इथाइल पहले आता है, क्योंकि ई पहले आता है ना इथाइल का, और मिथाइल बाद में आता है। तो क्योंकि अल्फाबेटिकली इथाइल पहले आ रहा है, you should write the ethyl first, despite the fact that कि उसका नंबर चौथा आ रहा है। तो चौथा नंबर आने दो ना, चौथा नंबर ही देने का तुमने, लेकिन उसका जो नाम है वो तुमको पहले लिखना पड़ेगा, यानी इसका जो नाम है वो हो जाएगा four ethyl three methyl, four ethyl three methyl heptane, ये इसका नाम होना चाहिए, ठीक है। तो इतने तीन ये बेसिक रूल्स हैं। वैसे देखा जाए तो अब सत्रह अठारह रूल्स और है, छोटे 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 एग्जाम्पल के करते करते, और फंक्शनल ग्रुप का iupac nomenclature और बड़ा है। मैंने सिर्फ तुमको यहाँ पे बेसिक हाइड्रोकार्बन्स का जो nomenclature है वो तुमको मैंने यहाँ पे वो भी अल्केन्स का बताया है, ठीक है। और डिटेल में अगर देखना है तो वीडियोस और आएंगे, you will know more about their nomenclature, ठीक है। तो च-, चलो, that's it for this particular lecture. I hope this lecture is really going to be helpful for you as far as the basic organic chemistry for the twelfth for CET and NEET exam is concerned. ठीक है, चलिए, that's it. Thank you for the lecture. I mean, thank you for attending the lecture. Bye bye.